Good morning guys What good morning मेरे यहां रात के साड़े ग्यारा बज़े हैं और मेरे यहां तो बहर के साड़े बारा बज़े हैं ऐसे जब भी आप लोग ग्रूप वीडियो कॉल करते हैं टाइम को ही डिसकस करते हैं तो ठीक है फिर तुमारे फाइनल एक्जाम के स्कोर के बारे मैं बात करते हैं मेरे यहां सुबह के साड़े छे बज़े हुए और मेरे यहां बज़े है सुबह के साड़े साथ चलो अब कुछ इंटरेस्टिंग सुनाओ संडे जो है तो मैं इंटरनेट से पढ़के एक बहुत इंट्रेस्टिंग रियल हॉरर स्टोरी सुनाओ So, here I go Hi guys, मेरा नाम है हिमाश और मैं एक डॉक्टर हूँ To be specific, I'm a surgeon पिछले तीन दिन से मैं अपने कमरे से बाहर नहीं निकलाओं मेरे साथ जो हुआ, पता नहीं क्यों आप सब तक पहुँचाने का दिल कर रहा है इसलिए मैं अपने कमरे में बैठ कर ये स्टोरी टाइप कर रहा हूँ मेरी स्टडीस कम्प्लीट हुए बस अभी कुछी टाइम हुआ था और तब से मैं एक जॉब की तलाश कर रहा था 25 का हो चुका हूँ, इसलिए थोड़ा सा प्रेशर था मुझ पर जल्दी से जॉब ढूनने का और फाइनली मुझे एक हॉस्पिटल से कॉल आ जाता है जहां पर इंटिव्यू देने के बाद मैं सिलेक्ट हो गया था आज मुझे लगबख एक महीना हो चुका है हॉस्पिटल जाते हुए बहुत सादा दोस्तों नहीं बने अभी मेरे क्योंकि वहाँ पर सब सीनियर है लेकिन ठीक ठाक बातचीत हो जाती है सबसे कभी कभी वो लोग मुझे अपने साथ लंच करने के लिए बुला लेते हैं और जब कोई नहीं बुलाता तो मैं अकेले लंच कर लेता हूँ पर मुझे से कोई प्रॉबलम नहीं थी जबरदस्ती दोस्त बनाने का प्रेशर में बिल्कुल नहीं ले रहा था जब कोई अपने जैसा मिलेगा तो दोस्ती होई जाएगी आज से करीब दस दिन पहले एक नॉमल डे की तरह मेरा हॉस्पिटल में गुजर रहा था और तबी अचानक एक अजीब सी अफरात अफरी हॉस्पिटल में मच गई मुझे लोगों के भागने की और चिलाने की आवाजें आ रहे थी I'm a human after all Curiosity तो होती है तो मैंने भी अपने आसपास जो डॉक्टर्स थे उनसे पूछा कि क्या हो गया ये अचानक से शोर किस चीज़ का रहा है तो उन्होंने मुझे बताया कि उन्हें जादा कुछ तो नहीं पता पर एक ऐसे पेशेंट को हॉस्पिटल में एड्मिट किया गया है जिसके सभी बॉडी पार्ट्स कटे हुए है जैसे ही उसको हॉस्पिटल में लेकर आया गया रिसेप्शनिस्ट उसको देखकर चिला पड़ी और जो भी अचानक उसके सामने पड़ जाता है उसे देख लिता है वो जोर से चिला पड़ता है लोग उसको देखके डर जाते है और यही रीजन है कि कुछ लोग भाग जाते हैं वहां से और उसकी वज़ा से एक ऐसा महाल बन गया है अफरात अफरी वाला हास्पिरिल के अंदर यह सुनके मुझे बड़ा अजीब लगा और दुब भी हो रहा था कहीं न कहीं उस पेशेंट के लिए और उसकी फैमिली के लिए खैर एक तो दिन बाद मैं यह बाद भूल गया और अपनी नॉर्मल लाइफ में बिजी हो गया वैसे तो हर वक्त काम रहता था कुछ ना कुछ लेकिन जब भी काम से फुरसत मिलती थी तो थोड़ी सी ज़रूरत महसूस होती थी मुझे एक दोस्त की एक बार मैं लंच टाइम पे अकेला बैठा हुआ था और पता नहीं क्या सोचते हुए सामने देख रहा था मेरे सामने खड़ी हुई थी एक लड़की जो थोड़ी हैरान सी नजरों से मुझे देख रही थी क्यूंकि उससे लग रहा था कि मैं उससे देख रहा हूँ फिर कुछ सोचते वह वो मेरे पास आई और पूछने लगी क्या देख रहे थे आप and immediately my focus shifted from my thoughts to this girl मैंने मुस्कुराते हुए उससे बोला कि I'm sorry आपको ऐसा लग रहा हुगा कि मैं आपको देख रहा था पर ऐसा बिल्कुल नहीं है मैं तो कुछ सोच रहा था और आप बस मेरे सामने खड़े वे थे मेरी बात सुनकर उसके चैरे पर जो हलका सा गुसा था वो एक हलकी सी स्माइल में convert हो गया था और मैंने उससे पूछा कि आप यहां क्या कर रहे हो तो उसने बताया कि उसे बस हलका सा बुखार हुआ था जिसकी वज़े से वो बेहोश हो गी थी पस यह चोटा सा रिज़न था जिसकी वज़े से उसको हास्पिटल लाया गया तो वो बस दो दिन के लिए यहां आए और दो दिन के बाद चली जाएगी यहां से इसके बाद वो मुझसे बस ऐसे कुछ बाते करने लगी और बातों बातों मैंने उससे बताया कि यहां का स्टाफ थोड़ा सा मुझे समझ नहीं आ रहा है अभी मेरी कुछ खास दोस्ती नहीं हुए किसी से तो उसने भी अपने एक्सपिरिंस शेयर किये और पता है कि उसे टॉक्टर्स थोड़े से रूड लगे यहांके उसे मेरी बात उससे पता चल गया था कि मैं थोड़ा किला हूँ उसने मुझे कहा कि जब तक वो यहां पे है मुझे से मिलती रहेगी मैंने दिखाया नहीं पर उसकी बात सुनके मैं खुश हो गया था खैर अगले दिन जब फिर से मैं काम पर आया तो हॉस्पिटल घुसते साथ ही मेरी नजरे बस उसे ढून रही थी अपनी गाड़ी पार करके जैसे ही मैं गार्डन की तरफ गया वो वहीं टहल रही थी मैं सीधे उसके पास गया वो भी मुझे देखकर खुश लग रही थी कुछ दिर उससे बाते करने के बाद मैंने उसे बोला कि अब मुझे अपने पेशिंट्स देखने जाना है लंच पर मिलते हैं उसे छोड़ कर जाने का मन तो बिल्कुल नहीं था मेरा पर काम तो करना ही था खैर काम करते करते लंच टाइम कब हुआ पता नहीं चला मन में बस ये थोट आया कि अगर ये मुझे नहीं मिलती तो मुझे इसे ढूनना पड़ता अच्छा होता अगर मैं इसका नंबर ले लेता मैं अट लिस्ट उसको डारेक्ली कॉल करके पूछ सकता था कि तुम कहा हो लेकिन वो होता है ना एक डीसेंसी मेंटीन करनी पड़ती है अचानक से एक लड़की से उसका नंबर मांगना मुझे सही नहीं लग रहा था ये दो गंटे का लंच टाइम उसके साथ कब निकल गया मुझे पता ही नहीं चला लंच खतम होने के बाद रोस के काम और फिर अगले दिन जब मैं फिर से हॉस्पिटल आया मेरी नजरे बस उसी को दून रही थी गाड़ी पाक करते ही मैं बस लेफ्ट राइट आगे पीछे हर जगा देखने लगा भी चैन ओके कि कहीं मुझे दिख जाए लेकिन वो मुझे कहीं नहीं दिखी फाइनली मैंने अपने केबिन में जाने के लिए लिफ्ट बुला ली और जैसे ही लिफ्ट आई वो लड़की लिफ्ट के अंदर थी लिफ्ट में बात करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं था हमारे पास इसलिए बस एक हलकी सी स्माइल एक्सचेंज होई और मैंने उसे बोला कि लंच में मिलते हैं अपने केबिन में पहुँचकर मैंने सारा काम खतम किया और लंच होने से कुछ तेर पहले ही मैं लिफ्ट की तरफ भागा बहुत सारे थौट्स मन में आ रहे थे थोड़ा बुरा लग रहा था ये सोचकर कि कल से वो मेरे साथ नहीं होगी और कल शायद मैं अकीला ही लंच कर रहा हूँगा मैंने लिफ्ट का बटन प्रेस कर रखा था और जैसे ही लिफ्ट मेरे सामने आकर खुलती है एक बार फिर से वो मुझे लिफ्ट में मिल गई उसका चेहरा सामने आते ही मैं सब कुछ बूल जाता था कोई टेंशन नहीं बस अच्छा लगता था लिफ्ट में घुसते ही मैंने उससे बोला तब ही मुझे क्लिक हुआ कि मेरा नाम मेरी आईडी पर लिखा हुआ है देख लिया अगा उसने लिफ्ट बार बार अलग-अलग फ्लोर्स पे रुक रही थी लेकिन उससे हमें कोई खास फर्क नहीं पढ़ रहा था यह लड़की मेरे चहरे को देख रही थी वो हैरान होकर पूछ रही थी कि क्या हो गया मैंने उससे बताया कि अभी जो आदमी लिफ्ट के अंदर से गया है उसके हाथ में रैड टैग था तो तो क्या हुआ तो मैंने का कि रेड टैग उन लोगों के हाथ में लगाया जाता है जो पेशेंट मर जाते हैं और उन्हें मौर्चरी में भेजा जाता है ये सुनकर वो थोड़ा परिशान होई और बोली कि तुमने कुछ और देख लिया होगा कुछ और होगा शायद मैंने जवाब दिया कि मैंने साफ साफ देखा है वो रेड टैग ही था इस वक्त लिफ्ट ग्राउंड फ्लोर पर आकर रुक चुकी थी और बार बार खुल रही बंद हो रही थी लेकिन मेरे पैर इतने जम गए थे कि मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी वहां से चलके निकलने की वो भी मुझे डरा हुआ देखकर परिशान दिख रही थी फिर मैंने अपने मन को तसली देने के लिए बोला कि शायद कोई प्रैंक होगा ये आदमी किसी के क्यों नहीं आ रही हो तो उसने का कि तुम बहुत डर गयो अब मैं तुमसे नहीं मिलूंगी मैं समझ गया कि वो आज हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने वाली है इसलिए ऐसा बोल रही है मैंने तुरंट अपना हाथ आगे बढ़ाते हुए उससे बोला मैं हिमाश और तु उसने एक समाइल के साथ मुझसे हाथ मिलाया और कहा मैं सारा उसका हाथ मेरे हाथ में था पर मुझे ऐसा महसूस हो रहता जैसे मेरे हाथ में कुछ है ही नहीं मैंने तुरंट बिना कुछ सोचे उसकी हाथ की तरफ देखा और जानते हो मुझे क्या नजर आया उसकी स्लीव क अंदर से छांकता हुआ वही रेड कलर का टैग जो मुर्दों को बांधा जाता है मैं वहीं बेहोश होकर गिर पड़ा और जब मुझे होश आया मैं अपनी जान पेचान वाले डॉक्टर्स से गिरा हुआ था इसी हॉस्पिटल के एक रूम में ये डॉक्टर्स मुझे से पूछ रहे थे क्या हो गया तुझे तेरी तबियत तो ठीक है और तु लंच टाइम में अकेला बैठा क्या बढ़बढाता रहता था इसलिए तो हम तुझे बुला रहे थे अपने साथ लंच करने के लिए मुझे लगा मेरी बात पर कोई यकीन नहीं करेगा पर मेरे पास कोई आप्शन भी नहीं था मैंने उन्हें सब कुछ साफ साफ बता दिया और जैसे ही मैंने बोला कि उस लड़की का नाम सारा था उन में से एक डॉक्टर की आँखे फटी रह गई हक लाते हो इसने बोला सारा तो वही लड़की थी जिसके सारे बॉड़ी पार्ट्स कटे हुए थे और उसकी तो उसी दिन मौत हो गई थी मैंने का नहीं नहीं वो कोई दूसरी होगी तुम लोग मेरे साथ प्रैंक कर रहे हो ना तो वो बोले नहीं हम कोई प्रैंक नहीं कर रहे हम ऐसे तो किसी ने उसको देखा तक नहीं है एक काम करते हैं उसके रिकॉर्ड्स लेकर आते हैं फिर चेक करते हैं तो इन डॉक्टर्स में से एक डॉक्टर उरके नीचे गया reception से उसके records लेने और जब वो उपर आया हमने उसके हाथ से file ली और जब सारा की photo देखी तो ये बिलकुल वही लड़की थी जो मैंने describe करी थी वही बाल, वही चेहरा जिससे मैं रोज बातें करता था हम सभी doctors बहुत बुरी तरीके से डर गए थे और मेरे तो आसो भी गिर रहे थे बहुत देर तक हम लोग बिना कुछ कहे बस वही चुपचा बैठे रहे और उसके बाद उन्होंने मुझे कहा कि तो छुटी ले ले कुछ दिन बस घर में आराम करना और जब ठीक लगे तब ही आना हम तुझे time time पे फोन करते रहेंगे अब इन डॉक्टर्स में से कोई ना कोई मुझे हर वक्त फोन करते रहता है मेरे हाल चाल पूछते रहता है उनसे बात करके मुझे भी थूड़ा ठीक लगता है बस एक बात की तसलिय है कि उन सब को मेरी बात पर भरोसा हो गया और अब हम सब अच्छे दोस्त बन गए है